See in the photo right behind me. He's Parag Agrawal.
सौ करोड़ की नौकरी चली गई तो ढाई सौ करोड़ की कंपनी खड़ी कर डाली। ये इंसान कौन है जिसने सौ करोड़ की नौकरी जाने के बाद में ढाई सौ करोड़ की कंपनी खड़ी कर डाली? कैसे की? आज की इस वीडियो में हम इसी इंसान के ऊपर चर्चा करेंगे कि ये इंसान कौन है और इसने ढाई सौ करोड़ की कंपनी कैसे खड़ी की। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आईआईटी जैसे इंस्टीट्यूट में पढ़कर निकलने के बाद में अक्सर स्टूडेंट्स की किस्मत चमक जाती है। कुछ आईआईटी ग्रेजुएट्स की हायरिंग तो देश दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियों में हो जाती है और कुछ आईआईटी ग्रेजुएट्स अपनी खुद की कंपनी खोलने निकल पड़ते हैं। इन आईआईटी ग्रेजुएट्स की सैलरी पैकेज की अक्सर चर्चा होती रहती है, क्योंकि साथियों इनका सैलरी पैकेज ही करोड़ों के अंदर होता है। ये आईआईटी ग्रेजुएट्स कॉलेज से निकलने के बाद में अपने स्किल की बदौलत करोड़ों के पैकेज हासिल करते हैं और कुछ समय बाद में अपनी खुद की कंपनी खड़ी कर डालते हैं। इन दिनों में एक ऐसे ही आईआईटी ग्रेजुएट्स की काफी चर्चा हो रही है, जिसको 100 करोड़ रुपए के सैलरी पैकेज से निकाले जाने के बाद में उस बंदे ने अपनी खुद की कंपनी खड़ी कर डाली और कुछ ही समय में 250 करोड़ की फंडिंग भी जुटा डाली, जो कि एक स्टार्टअप कंपनी के लिए काफी बड़ी बात है, 250 करोड़ की फंडिंग इकट्ठा करना। आज हम यहां पर जिस शख्स की बात कर रहे हैं वो और कोई नहीं, Twitter के पूर्व CEO Parag Agarwal की बात कर रहे हैं, जिसको Twitter से निकाले जाने के बाद में उस बंदे ने एक नई कंपनी खड़ी कर डाली और कुछ ही समय में 250 करोड़ की फंडिंग भी जुटा डाली। तो ये पराग अग्रवाल कौन है
The first question is, who is Parag Agrawal?
और इसको Twitter से क्यों निकाला गया, हम इन सभी बातों पर यहां पर चर्चा करते हैं। चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं कि पराग अग्रवाल कौन है और इसकी क्या-क्या डिग्रीज थी, इसकी पर्सनल लाइफ के बारे में थोड़ा हम चर्चा कर लेते हैं।
और अब आपको पराग अग्रवाल से जुड़ी हुई कुछ खास बातें बताते हैं।
पराग अग्रवाल एक इंडियन अमेरिकन सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, जिनको 29 नवंबर 2021 को Twitter के तत्कालीन सीईओ जैक डोर्सी ने अपना पद सौंपने का ऐलान किया और साल 2022 में जब elon musk ने Twitter को खरीदा उस समय इनको अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। पराग अग्रवाल मूल रूप से राजस्थान के अजमेर जिले के रहने वाले हैं, जिन्होंने आईआईटी बॉम्बे से बीटेक किया था। पराग अग्रवाल के पिता इंडियन ऑटोमेटिक डिपार्टमेंट में सीनियर अधिकारी थे और मां मुंबई स्थित वीर माता जीजाबाई टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी में इकोनॉमिक्स की प्रोफेसर थी। अब यहां पर आप सोच रहे होंगे कि पराग अग्रवाल ने केवल एक साल ही Twitter के अंदर काम किया। नहीं, पराग अग्रवाल ने एक साल Twitter के अंदर काम नहीं किया था। पराग अग्रवाल 2011 के अंदर सोशल नेटवर्किंग साइट Twitter को ज्वाइन कर चुके थे, लेकिन उनको जैक डोर्सी ने अपना पद दिया था 2021 के अंदर, मतलब वो 2011 से कंटिन्यू काम कर रहे थे। लेकिन जैसे ही 2022 में elon musk ने Twitter को खरीदा तो उसने पुराने कर्मचारियों को निकालना स्टार्ट कर दिया। जैसा कि हमें पता है कि जब कोई भी नई इंस्टीट्यूट को खरीदता है तो उस समय वो पुराने कर्मचारियों को बाहर का रास्ता दिखाता है, और वैसा ही हुआ पराग अग्रवाल के साथ भी। जैसा कि हमें पता है पराग अग्रवाल के कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग पराग अग्रवाल को अगर पहले निकाला जाता है तो उसको 400 करोड़ रुपए सर्वेरेंस पे के तौर पर देने थे, लेकिन elon musk ने पराग अग्रवाल को एक पैसा भी नहीं दिया। तो पराग अग्रवाल के साथ निकाले गए उसके सहकर्मियों के साथ मिलकर पराग अग्रवाल ने elon musk के ऊपर 1000 करोड़ रुपए के सर्वेरेंस पे का मुकदमा दायर कर दिया।
अब यहां पर हम बात करते हैं कि parag agarwal ने कौन सी कंपनी खोली और उसका क्या मकसद है। अब parag agrawal एक नए स्टार्टअप पे काम कर रहे हैं और उनका ये स्टार्टअप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़ा हुआ है और उनके इस स्टार्टअप को खोसला वेंचर्स ने फंडिंग मिली है और खोसला वेंचर्स के साथ जुड़ी दो कंपनियां इंडेक्स वेंचर और फर्स्ट राउंड कैपिटल ने भी इस डील में दिलचस्पी दिखाई है। parag agrawal ने इस स्टार्टअप के लिए अभी तक लगभग 30 मिलियन डॉलर यानी कि 250 करोड़ रुपए की फंडिंग जुटा ली है। parag agrawal की इस कंपनी को लेकर अभी कुछ ज्यादा सामने नहीं आया है, लेकिन इस स्टार्टअप पे उनके साथ काम करने वाले लोगों का कहना है कि parag agrawal की यह कंपनी लार्ज लैंग्वेज मॉडल के लिए एक सॉफ्टवेयर बनाएगी, यानी कि एलएलएम के लिए एक सॉफ्टवेयर बनाएगी। एलएलएम का मतलब एआई बेस्ड एक मॉडल है जो कि एक सवाल के कई सारे जवाबों को एक साथ मिलाकर के एक जवाब तैयार करने का काम करेगी। उदाहरण के लिए चैट जीपीटी का एआई और गूगल का बोर्ड। तो इस तरीके से parag agrawal को 100 करोड़ रुपए की सैलरी पैकेज से निकाले जाने के बाद में उन्होंने अपनी एक खुद की एआई कंपनी खड़ी कर दी। अब देखते हैं कि आगे वह कंपनी क्या कुछ नया लेकर आती है हमारे लिए। तो चलिए दीजिए हमें इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।